अध्याय इक्यानवे, पूर्ण जवाबी हमला। इस नासमझ लड़की के कारण नाला हताशा से मरने के करीब थी। क्या आपने नहीं देखा कि इस घटना के कारण हर कोई उसके प्रति सहानुभूति रखने लगा है? मुझे यह मत बताएं कि आप चाहते हैं कि वह राख से उठे और आपके मुए गीगे के साथ अभिनय जारी रखे। जिया क्विंकिंग एक पल के लिए थोड़ा झिझकी, लेकिन अंत में झुकने से इनकार कर दिया। मैं नहीं जा रही हूँ। मैं नहीं जाऊंगी। मैं उस कुतिया से माफी मांगने के बजाय मर जाना पसंद करूंगा। इतनी सी घटना का क्या असर हो सकता है? उसे बस इतना करना था कि बाद में इन लोगों को खरीदने के लिए कुछ छोटे छोटे उपहार खरीदने थे। नाला ने देखा कि जिया क्विंकिंग को राजी नहीं किया जा सका, इसलिए वह केवल चीज़ों को वैसे ही छोड़ सकती थी जैसे वे थीं और आशा करती थी कि वह बाद में कोई और परेशानी पैदा नहीं करेगी। ये पहले से ही एक निष्कर्ष था कि फॉक्सी की प्रतिष्ठा धूमिल हो जाएगी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसने कौन सी योजनाएं आजमाई, वह केवल ऐसी छोटी छोटी चालें ही खेल सकी। वह संभवतः चीज़ों को कैसे बदल सकती है। उसने अनुमान लगाया कि निंगशी के पीछे का रहस्यमय प्रायोजक कुछ ही समय बाद उसे छोड़ देगा। कौन ऐसे प्रेमी को चाहेगा जिसकी प्रतिष्ठा इतनी खराब हो जिसने उसे धोखा दिया हो? यहाँ तक सोचते हुए नाला कुछ हद तक शांत हो गए। अंत में उनके बीच किसी और टकराव को रोकने के लिए गुओ किशेंग ने उस दृश्य को दोबारा फिल्माने का फैसला नहीं किया और सिर्फ उस क्लिप का इस्तेमाल किया जहां निंगशी ने खून उगला था। आज फिल्मांकन के लिए निर्धारित दूसरा दृश्य वह दृश्य था जहां मेंग चांगगे को अभी अभी कंसोर्ट की उपाधि दी गई थी, जबकि कंसोर्ट जियान ने पक्ष खो दिया था और उसे कोल्ड पैलेस में फेंक दिया गया था। मेंग चांगगे ने कंसोर्ट जियान से मिलने के लिए कोल्ड पैलेस में प्रवेश किया और कंसोर्ट जियान को अपनी असली पहचान बताई। सौभाग्य से ये दृश्य काफी सुरक्षित था। ये सभी भाव और संवाद थे, ज्यादा कार्रवाई नहीं। थ्री टू वन एक्शन। फिल्मांकन शुरू हुआ। कोल्ड पैलेस में कंसोर्ट डी एक चौड़ी कुर्सी पर बैठी थी और अपनी आंखों के कोने से अपने पैरों पर गिरी हुई खेदजनक आकृति को तिरस्कारपूर्वक देख रही थी। कॉन्सोर्ट जियान, क्या आप जानते हैं कि मैं आपसे इतनी नफरत क्यों करता हूँ? मुझे तुम्हें निश्चित मृत्यु की ओर क्यों धकेलना पड़ा? कुतिया, आप स्पष्ट रूप से मुझसे ईर्ष्या कर रहे हैं। ईर्ष्यालु हूँ कि सम्राट मुझे पसंद करता है। ईर्ष्यालु हूँ कि मैं पसंदीदा हूँ। कंसोर्ट डी ऐसे हंसी जैसे उसने दुनिया का सबसे अच्छा चुटकुला सुना हो। आप कहते हैं कि मुझे ईर्ष्या हो रही है उस सड़े हुए बूढ़े आदमी के एहसान से। कंसोर्ट डी, तुम पागल हो गए हो क्या? मैं सम्राट को बताने जा रहा हूँ। मैं सम्राट को बताने जा रहा हूँ कि आपने अपमान किया है। कंसोर्ट डी ने अचानक उस पर एक भयावह ठंडी नजर डाली, जिससे कंसोर्ट जियान चुप हो गया। इसके बाद वह एक एक शब्द बोलती रही। कंसोर्ट जियान, क्या आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ?
मुझे आश्चर्य है कि क्या आपको नाम याद है? मेंग चांगगे, आप आप आप। जिया क्विंकिंग चाहे जो भी हो, अपनी बात जारी नहीं रख सकी। गुओ किशेंग चिल्लाया, काटो, इसे फिर से करें। दूसरा प्रयास शुरू हुआ। कॉन्सोर्ट जियान, क्या आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ? मुझे आश्चर्य है कि क्या आपको नाम याद है? मेंग चांगगे। इस बार फॉक्सी की नज़र पिछली बार से भी ज्यादा कड़ी थी। ये जिया क्विंकिंग के गले में फंदे की तरह कसकर चिपक गया। आप, आप हैं, हैं, रुको, इसे दोबारा करो। तीसरी कोशिश शुरू हुई। कॉन्सोर्ट जियान, क्या आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ? मुझे आश्चर्य है कि क्या आपको नाम याद है? मेंग चांगगे। फॉक्सी की भावनाएं और भी तीव्र थीं। इस बार उसका स्वर जिया क्विंकिंग के जीवन की मांग करने वाली एक दुर्भावनापूर्ण आत्मा की तरह था। यहाँ तक कि उनके आसपास देखने वाले भी क्रोध और आक्रोश की उस अनवरत धारा को महसूस कर सकते थे। आप, आप मेंग चांगगे हैं, तुम कैसे हो सकती हो? हो, हो। जिया क्विंकिंग लूप पर एक रिकॉर्डर की तरह थी। वह फिर से अपनी लाइनें भूल गई थी। काटना। इस बार गुओ किशेंग ने अंततः अपना सारा धैर्य खो दिया और पटकथा को फेंक दिया। वह गुस्से से गरजा, जिया क्विंकिंग, क्या हो रहा है? आपको इतनी सरल पंक्ति भी याद नहीं होगी। क्या आप भी सामान्य रूप से स्क्रिप्ट पढ़ते हैं? गुस्सा होने के लिए गुओ किशेंग को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। फॉक्सी ने दृश्य के मूड को इतनी अच्छी तरह से चित्रित किया था कि उसकी भावनाएं भड़क उठीं। उनके पास एक आदर्श दृश्य हो सकता था, लेकिन जिया क्विंकिंग की मूर्खतापूर्ण गलती ने इसे बर्बाद कर दिया था। गुओ किशेंग ने किसी तरह अपनी शांति वापस पा ली थी। वह थोड़ा गर्म भाव से बोला, तो फिर शुरू करें। तथापि इस बार जिया क्विंकिंग हमेशा की तरह अपनी पंक्तियां भूल गईं। उसने हार मानने से इनकार कर दिया और बार बार कोशिश की। अंत में उसने लगातार 28 बार दृश्य को बर्बाद कर दिया। यह इतना आसान दृश्य था, लेकिन वे रात होने तक भी इसका फिल्मांकन पूरा नहीं कर सके। अंततः सभी प्रोडक्शन क्रू शिकायत कर रहे थे। यह एक फिल्म थी, कोई टीवी सीरीज नहीं। उन्हें फिल्म के रोल का उपयोग करना पड़ा। वह कई बार इस दृश्य में असफल हो चुकी थी। ये जनशक्ति और धन की कितनी बर्बादी थी। तैंतीसवें असफल प्रयास के बाद जिया क्विंकिंग स्तब्ध होकर वहीं खड़ी रही। अचानक वह तेजी से चिल्लाए और पागलों की तरह फॉक्सी की ओर झपटी। फॉक्सी, तुम छोटी कुतिया, आपने मेरे साथ क्या किया? मुझे अपनी पंक्तियां याद क्यों नहीं आ रही हैं? मुझे अपनी पंक्तियां याद क्यों नहीं आ रही हैं? यह आप है। ये निश्चित रूप से कुछ ऐसा है जो आपने किया। असिस्टेंट और आसपास खड़े लोगों ने आनन फानन में उसे खींचने की कोशिश की। अंत में उसने उन सभी को पागलपन से दूर धकेल दिया। यहाँ तक कि नाला जो उसे मनाने के लिए गए थे, उन्हें भी एक बार खरोंच लग गई थी।
इस बार उसने सचमुच सभी को उससे नफरत करने पर मजबूर कर दिया था। वह सचमुच पागल हो चुकी है। वह अपनी पंक्तियां याद नहीं रख सकी और यह किसी और की गलती है। क्या किसी और ने उसके दिमाग में घुसकर लाइनें चुरा ली? उसने सभी को इतनी देर तक रुकने पर मजबूर कर दिया और उसे इसका जरा सा भी अफसोस नहीं है। उसके लिए किसी भी तरह से किसी को उकसाना, फॉक्सी काफी दयनीय है। क्या आपको नहीं लगता कि कल की घटना थोड़ी अजीब थी? जैसे ही जियांग मुये ने कलाकारों में प्रवेश किया, वह सब कुछ फॉक्सी के साथ घटित हुआ। अगर फॉक्सी को कलाकारों से बाहर कर दिया जाता है तो सबसे अधिक लाभ किसे होगा? क्या तुम्हें भी पूछने की जरूरत है? यहाँ तक बोलते हुए सभी ने जानने वाले भाव प्रदर्शित किए। अध्याय बानवे, एक घटिया साथी। उनके आसपास देखने वाले दल ने ऐसे भाव दिखाए जो जिया क्विंकिंग को तुच्छ समझते थे। क्या जिया क्विंक्विंग ब्रेन डेड है? ये बस वही एक पंक्ति है। मैंने उन्हें देखकर ही इसे याद कर लिया है। क्या आप मेंग चांगगे हैं? आप मेंग चांगगे कैसे हो सकते हैं? मेंग चांगगे की पहले ही मृत्यु हो चुकी है। ये सिर्फ एक पंक्ति है, क्या इसे याद रखना सचमुच इतना कठिन है? उस पोस्ट में यहाँ तक कहा गया था कि निंगशी का अभिनय बहुत ही भयानक था। उसे वास्तव में जिया क्विंकिंग पर एक नज़र डालनी चाहिए ताकि अंततः उसे पता चले कि वास्तव में कुत्ते की गंदगी क्या है। दरअसल फॉक्सी अभिनय में काफ़ी अच्छी है। क्या आपने ध्यान नहीं दिया कि वह हमेशा एक ही टेक में दृश्य प्रस्तुत करती है? भले ही दृश्य बर्बाद हो जाए, ये हमेशा किसी और की गलती होती है। अब जब आपने इसका उल्लेख किया है तो ये सच प्रतीत होता है। मैंने सोचा था कि वह अपने लुक के कारण अभिनय में आई, लेकिन कल जब वह युवा मेंग चांगगे का अभिनय कर रही थी तो वह अद्भुत लग रही थी। हालांकि वह पूरे रास्ते जियांग मुए को चिढ़ा रही थी, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन इससे मुझे कोई बुरा एहसास नहीं हुआ। इसके विपरीत उन्हें देखकर मुझे लगा कि मेरा दिल धड़क रहा है। ये सही है, मैं कल उन्हें देखकर बहुत उत्साहित हो गया। अगर उन्होंने अभिनेता बदल दिया तो मुझे उतना अच्छा नहीं लगेगा। ऐसा लगता है जैसे निंगशी मेरे दिल में मेंग चांगगे है। नाला को उम्मीद नहीं थी कि इससे भी बदतर स्थिति सामने आएगी। तुरंत उसने जिया क्विंकिंग को अपने दिल में कुछ सौ बार डांटा, लेकिन वह फिर भी देखभाल भरी नजरों से आगे बढ़ी। क्विंग क्विंग, तुम्हें क्या हुआ? क्या आप आज ठीक महसूस कर रहे हैं? जिया क्विंकिंग इस समय गुस्सा करने की कगार पर थी। उसने घबरा कर कहा, मुझे नहीं पता क्या हुआ। जिस क्षण मैं फॉक्सी को देखता हूँ, मैं अपनी पंक्तियां भूल जाता हूँ, जैसे कि मुझ पर कोई बुरी आत्मा आ गई हो। ये कैसे हो सकता है? नाला ने वास्तव में जिया क्विंकिंग की बातों पर विश्वास नहीं किया, ये सोचकर कि यह जिया क्विंकिंग का मूल रूप से खराब अभिनय कौशल और आलस्य था। हालांकि उसने फिर भी अपना धैर्य बनाए रखा और आश्वस्त किया, आखिरकार तुम बेहतर हो जाओगे, मैं अभ्यास में तुम्हारी मदद करूंगी। अभ्यास के एक दौर के लिए नाला उसके साथ थे और जिया क्विंकिंग अपनी पंक्तियां सहजता से बोलने में सफल रहीं। देखो, क्या यह अच्छा नहीं है? नाला ने उत्साहपूर्वक कहा। जिया क्विंकिंग ने अपना आत्मविश्वास वापस पा लिया और निर्देशक की तलाश करने की पहल की। निर्देशक, मैं अब तैयार हूँ।
अध्याय तिरानवे, सत्य की हमेशा जीत होती है। अंत में सभी ने सामान पैक किया और नाखुश होकर चले गए। जिया क्विंकिंग के इतना हंगामा मचाने के बाद निर्देशक ने उसे शांत करने के लिए फिल्मांकन से दो दिन की छुट्टी लेने के लिए मजबूर किया। फॉक्सी ने अपना मेकअप उतार दिया था और जाने की तैयारी कर रही थी, तभी नाला चुपचाप अंदर आई। अपनी बाहें अपनी छाती पर रखकर और तिरस्कार से भरी अभिव्यक्ति के साथ उसने कहा, फॉक्सी, मैं वास्तव में नहीं बता सकती कि तुम इतनी कुटिल थी। ओह, मैं कुटिल हूँ। एक फीकी मुस्कान के साथ फॉक्सी ने जिया क्विंकिंग के सौजन्य से नाला की बांह पर खूनी खरोंच पर नजर डाली। फिर उसने मासूमियत भरे भाव के साथ पलकें झपकाईं, क्या आप ही नहीं थे जिनके पास इतना महान दृष्टिकोण था और आपने इतने महान साथी को चुना? आप। नाला ने अपने दांत पीस लिए। वह इतनी गुस्से में थी कि उसके सीने में दर्द हो गया। वह कैसे जान सकती थी कि जिया क्विंकिंग इतनी मूर्ख होगी? फॉक्सी की प्रतिष्ठा पहले ही खराब हो चुकी थी, फिर भी वह किसी तरह अपनी प्रतिष्ठा को साफ करने में उसकी मदद कर सकती थी। प्रोडक्शन क्रू फॉक्सी के बारे में अपनी राय भी बदल रहे थे। फॉक्सी को यकीन था कि उसने आगे कुछ योजना बनाई होगी। उसे तुरंत अपने कार्यों का जवाब देने के तरीके के बारे में सोचना था। वह फॉक्सी को पासा पलटने नहीं दे सकती थी। नाला के साथ उस संक्षिप्त टकराव के बाद फॉक्सी सेट से बाहर निकल रही थी जब उसका फोन बजा। यह एक टेक्स्ट संदेश था। कॉरप्ट डेविल किंग, मैं सामने वाली गली में तुम्हारा इंतजार करूंगी। फॉक्सी ने विवेकपूर्वक उसे उत्तर दिया, हम सब अपने अपने रास्ते चले गए। तुम्हें घर पर देखूंगा, मैं तुम्हें तुम्हारे घर पर ढूंढूंगा। एक घंटे बाद नंबर छह प्लेटिनम पैलेस में फॉक्सी अभी दरवाजे तक गई ही थी कि जियांग मुए ने तुरंत उसे अंदर खींच लिया। उसने अपने दरवाजे से बाहर झांका और दाएं बाएं देखा, जैसे वे कुछ संदिग्ध कर रहे हों। पहले उसे इस बात से कोई आपत्ति नहीं थी कि फॉक्सी उससे किसी तरह जुड़ी हुई थी, और उसे इस बात से भी नफरत थी कि वह दुनिया के सामने उनके विशेष रिश्ते की घोषणा नहीं कर सकता था। हालांकि उस घटना का अनुभव करने के बाद वह मदद नहीं कर सका, लेकिन उसने पहले जो किया था उस पर पुनर्विचार किया। फॉक्सी ने अपना बैग नीचे रखा, अपने जूते उतारे और सोफे पर पालथी मारकर बैठ गई। सबसे पहले उसने अपना हाथ बढ़ाया और पूछा, क्या आपने इसे फिल्माया? जियांग मोए ने अवाक होकर उसकी ओर देखा। उसे उसके सामने अपनी छवि की बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। क्या यह अभिशप्त महिला अब भी उसके साथ एक पुरुष जैसा व्यवहार करती है? वह उसके सामने इतनी कैजुअल क्यों थी? उसकी बदमाश जैसी शक्ल बिल्कुल वैसी ही थी जैसी वह फिल्म में थी। क्या आप मेरे साथ भी एक घटिया साथी की तरह व्यवहार कर रहे हैं? निसंदेह मुझे यह मिल गया। जियांग मोए ने नाखुशी से अपना फोन आगे बढ़ा दिया। जब उसने बताया कि वह एक मासूम फूल की तरह व्यवहार करना चाहती है, तो उसने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि वह क्या करना चाहती है। निसंदेह वह सभी रोमांचक नाटकों का फिल्मांकन करने जा रही थी। फॉक्सी ने फोन उठाया और प्ले दबाया। उसने संतुष्टि में सिर हिलाया, आपने बहुत अच्छा किया। मैं तुम्हारे लिए एक मुर्गे की टांग जोड़ दूंगा। इसके बाद उसने अपना वीबो खोला और अपने मुख्य खाते से ट्वीट किया।
निसंदेह विषय वस्तु उस तरह की माफी नहीं थी जैसी किमी चाहती थी, लेकिन चार शब्द थे, सत्य की हमेशा जीत होती है। ये ट्वीट करने के बाद उसने तुरंत अपने साइड अकाउंट में लॉग इन किया और गोल्डन एज एंटरटेनमेंट गपशप में विशेषज्ञता वाले एक ब्लॉगर को संदेश भेजा। फिर उसने जिया क्विंकिंग के लगातार असफल दृश्यों वाला वीडियो उसे भेजा। वे दोनों कंपनियां वास्तव में मृत प्रतिद्वंद्वी थीं। फॉक्सी को संदेश भेजे हुए अभी ज़्यादा समय नहीं बीता था कि ब्लॉग ने तुरंत क्लिप पोस्ट कर दी। उन्होंने एक बहुत ही आकर्षक कैप्शन भी जोड़ा, एक दृश्य में तैंतीस बार असफल होना, मनोरंजन जगत में नंबर एक बेकार फूलदान आपको दिखाता है कि बकवास अभिनय क्या है। जियांग मुए ने उस पर नजर डाली, आप इसे इस ब्लॉग पर भेज रहे हैं। आप इसे अन्य ब्लॉगों पर नहीं भेज रहे हैं। मैंने इसे बहुत मेहनत से फिल्माया है। फॉक्सी का सिर नीचे झुका हुआ था और वह टिप्पणी अनुभाग में दबी हुई थी। ये ध्यान आकर्षित करने के लिए पर्याप्त है। हमें अगले चरण के लिए कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। क्या आपने सोचा था कि अभी केवल आप ही फिल्म कर रहे थे? आपने इसका उपयोग पहले जिया क्विंकिंग से निपटने के लिए क्यों नहीं किया? यदि आपने पहले ऐसा किया होता तो उसे तुरंत बदल दिया गया होता और इतना ड्रामा नहीं होता। तुमने मुझे उस औरत को दो दिन तक सहने को मजबूर किया। जियांग मुए अप्रसन्नता से बुदबुदाया। किसी को समझ नहीं आया कि जिया क्विंकिंग अपनी पंक्तियां क्यों भूलती रही, केवल जियांग मुए को पता था कि क्या हुआ था। अध्याय चौरानवे, अनियंत्रित जलता हुआ प्यार। ऐसा इसलिए क्योंकि फॉक्सी जानबूझकर दबाव का अभिनय कर रही थी। दबाव अभिनय एक ऐसी तकनीक थी जिसे केवल बेहद अनुभवी अभिनेता ही कर सकते थे। वे अपने अभिनय का उपयोग दूसरे व्यक्ति पर मानसिक रूप से दबाव डालने के लिए कर सकते हैं, जिससे दूसरा व्यक्ति असामान्य तरीके से कार्य कर सकता है, अपनी लाइनें भूल सकता है। सबसे तीव्र दबाव दूसरे को मानसिक अवरोध भी दे सकता है जिससे वे जीवन भर कभी उबर नहीं पाएंगे। मनोरंजन जगत में बहुत कम लोग थे जो इस तकनीक का उपयोग कर सकते थे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस तकनीक को समझना बहुत कठिन था, क्योंकि यह बताना कठिन था कि क्या दूसरा केवल अच्छा अभिनय कर रहा था या जानबूझकर दबाव अभिनय का उपयोग कर रहा था। ये तकनीक बिना कोई निशान छोड़े दूसरों को नुकसान पहुंचा सकती है। फॉक्सी ने उसकी ओर अपनी आंखें घुमाई, मैं अपनी हरकतें इतनी आसानी से नहीं कर सकती। सबसे पहले उसे इस तरह के कदम का उपयोग करने के लिए एक विशिष्ट स्थिति की आवश्यकता थी। उदाहरण के लिए, आज का दृश्य जिया क्विंकिंग को दबाने के लिए एकदम सही था। दूसरे, ये कदम फिल्मांकन की प्रगति को प्रभावित करेगा, इसलिए वह निश्चित रूप से इसका उपयोग नहीं करेगी जब तक कि उसे वास्तव में ऐसा न करना पड़े। जियांग मोए को अनजाने में कुछ दुखद यादें याद आ गईं और उसने अपने होंठ सिकोड़कर कहा, तब मैं उन कुछ लोगों में से एक हूं जिनके लिए आपने ये कदम उठाया, मैं बहुत सम्मानित महसूस कर रहा हूं।
उस समय फॉक्सी ने इस चाल का उपयोग करके उसे दबा दिया था। हालांकि वह जिया क्विनकिंग की तरह बेकार नहीं था। आखिरकार उन्होंने धैर्य बनाए रखा और इस कदम पर काबू पा लिया, और उसके बाद उनके अभिनय कौशल में कई गुना सुधार हुआ। इतना कहने के बाद जियांग मुए ने उसे जलती निगाहों से देखा, क्या हम आज रात एक साथ खाना खा रहे हैं? तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मेरे साथ अकेले व्यवहार करोगे। आपने ये भी वादा किया था कि आप एक और दिन मेरे साथ गेम खेलेंगे। इसके लिए फॉक्सी ही गलत थी, इसलिए उसने असहाय होकर आह भरी और कहा, ठीक है, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ खाना खाऊंगी और तुम्हारे साथ खेलूंगी, ठीक है। मैं बस मोटिंग को संदेश भेजने जा रही हूँ और उसे बता दूँ। ये सुनकर जियांग मुए की अभिव्यक्ति तुरंत बदल गई। आप केवल लिटिल बन के लिए अस्थायी रूप से रह रहे हैं, जब आप वापस नहीं जाते हैं तो आपको रिपोर्ट करने की आवश्यकता क्यों है? आपके और मोटिंग के बीच क्या संबंध है? हालांकि मैं मोटिंग को एक संदेश भेज रही हूँ, प्राप्तकर्ता लिटिल बन है, ठीक है। फॉक्सी उससे परेशान होने में बहुत आलसी थी। उसने अपने फोन की ओर देखा और एक संदेश टाइप किया, मेरे सबसे प्रिय प्रिय आंटी आज रात व्यस्त हैं, इसलिए मुझे बहुत देर हो सकती है। याद रखें कि रात का खाना खा लें और सो जाएं। जब आंटी फ्री होंगी तो मैं आपके लिए अच्छे कपड़े खरीदूंगी। मैं तुमसे प्यार करती हूँ, टिल ज़ॉक्सो। जियांग मोए ने उस संदेश को देखा और इतना नाराज हो गया कि उसकी आंखें लाल हो गईं। आप लिटिल बन के प्रति इतने दयालु क्यों हैं? जब हम साथ थे तो तुम मेरे प्रति कभी इतने नम्र नहीं थे। जब भी हम झगड़ते थे तो तुम मुझे पीटते रहते थे। फॉक्सी ने तिरछी नज़र से उस पर नज़र डाली, तुम इतनी मार के लायक थे। लिटिल बन बहुत प्यारा है, क्या आप निश्चित हैं कि आप उससे प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं? जियांग मोए की खूबसूरत आंखें चमकते सूरज की तरह चमक उठी। फॉक्सी, क्या तब भी तुम्हें कभी मैं पसंद आया था? तुम सच में बस मेरे करीब आ गए। फॉक्सी ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा। बकवास, बिल्कुल नहीं। तुम तुम तुम। जियांग मोए ने उसकी ओर इशारा किया और काफी देर तक कुछ नहीं बोल सका। फॉक्सी ने अपनी ठुड्डी ऊपर उठाए और उसे देखकर मुस्कुराई। तो क्या अब आपका मन क्रोध से भर गया है? क्या हम अब भी रात का खाना खाने जा रहे हैं? जियांग मोए ने दांत पीसते हुए कहा, हम खा रहे हैं। वह उसकी बुरी योजनाओं में कतई नहीं फंस सकता था। उसी समय मो निवास में मो जिंग तकिए को गले लगाते हुए सोफे पर बैठ गया। यदि उसके पीछे उसकी पूंछ होती तो वह तूफान उठा देता। भाई भाई भाई, बताओ मुझे बताओ, कल रात क्या हुआ? आज सुबह फॉक्सी के शब्दों के कारण उसे एक महिला को ढूंढने के लिए कहा गया था। मोटिंग की अभिव्यक्ति अभी भी थोड़ी उदास थी। मोजिंग की जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए उसका बिल्कुल भी मूड नहीं था। क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि आप अपने दिल में जलते प्यार को नियंत्रित नहीं कर सके और नियंत्रण खो बैठे और रात में उस पर हमला करने चले गए, और फिर आप अपने कार्यों में सावधान नहीं रहे और फॉक्सी को जगा दिया? तब आप मौके पर ही फंस गए थे, इसलिए आपने सिर्फ नींद में चलने का नाटक किया।
मोजिंग की विवरण भरने की क्षमता सिर्फ दिखावे के लिए नहीं थी। मोटिंग ने नजरें उठाईं और उसकी ओर देखा। इस व्यक्ति की सारी बुद्धिमत्ता का उपयोग इस तरह की चीजों पर किया गया था, है ना? अपने प्यारे भाई की अभिव्यक्ति देखकर मोजिंग को बस इतना पता चला कि उसने सही अनुमान लगाया था। ऐसी अभिव्यक्ति के साथ जैसे उसे खुद से प्यार हो गया हो। हे स्वर, मैं बहुत स्मार्ट हूँ भाई, क्या मैं तुम्हें इतनी अच्छी तरह नहीं जानता? पचानवे। मोजिंग को ऐसा देखकर जैसे वह इनाम मांग रहा हो, मोटी ने उदारतापूर्वक कहा, आपको एक महीने की छुट्टी मिलेगी। बहुत खुश होकर मोस्टिंग मौके पर ही नाचने के लिए लगभग उछल पड़ी। उन्होंने तुरंत अतुलनीय अफसोस के साथ कहा, भाई, अगर तुम ऐसा करते रहे तो तुम अपनी ताकत बर्बाद करोगे। आपने तुरंत जियो जिक्सी पर हमला क्यों नहीं किया? कितना बेकार है। मोटी ने उसकी ओर उदासीनता से पूछा, और तुम्हें क्या लगता है ऐसा करने से क्या परिणाम होगा? ओह, मोजिंग ने अपनी ठुड्डी रगड़ी और गंभीरता से कहा, आपने हमेशा लिटिल बन का इस्तेमाल करीब आने के बहाने के रूप में किया है ताकि वह घबरा न जाए और भाग न जाए। यदि आपने इस समय अपना जाल उजागर कर दिया, शीशी संभवतः हजारों हजारों मील दूर भाग जाएगी। मोटिंग, हालांकि यह सच था, मुजिंग द्वारा इसे ऐसे ही कहने से उसका मूड खराब हो गया। दरअसल वह जानना चाहता था कि कल रात लापरवाही से काम करते समय उसने इसके बारे में क्या सोचा था। हालांकि फॉक्सी के अत्यधिक भय और अस्वीकृति ने उसे तुरंत जागने पर मजबूर कर दिया था। इसके बाद इसे संभालने का उनका तरीका सही साबित हुआ था, अन्यथा उस स्थिति में लोमड़ी निश्चित रूप से उससे डर जाती। उसकी ऐसी प्रतिक्रिया क्यों थी? उसने पहले क्या अनुभव किया था? भाई, क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ? हाल ही में आपका मूड इतना अस्थिर क्यों है? कुछ हुआ क्या? मो जिंग ने ध्यान से पूछा। वह इसे इस तरह से रखने में पहले से ही काफी चतुराई से काम कर रहा था। सच तो यह है कि मोटिंग का स्वभाव इतना चिड़चिड़ा था कि वह मासिक धर्म वाली लड़की की तरह लग रहा था। मोटिंग ने अपनी लंबी, पतली उंगलियों के जोड़ों से उसकी कुर्सी के आर्मरेस्ट को खटखटाया। वह शांति से बोला, जिसने उस दिन फूल भेजे थे वह जियांग मुये था। क्या कहना? अंततः मोटिंग समाचार पर प्रतिक्रिया देने से पहले मोजिंग काफी देर तक अचंभित होकर देखता रहा। उसके बाद वह उछल पड़ा। क्या भ्रष्ट शैतान राजा जियांग मुये है? क्या वह अभी परसों ही वापस नहीं लौटा? मुझे ये भी खबर मिली कि वह लैंड अंडर हेवन के लिए दूसरे मुख्य पुरुष अभिनेता बनने जा रहे थे। उसने कभी नहीं सोचा था कि लोमड़ी के साथ उसका इस तरह का रिश्ता होगा। ऐसा लग रहा था जैसे वह बच्चा किसी कारण से अचानक वापस आ गया हो। इसके अलावा वापस आने के बाद उन्होंने जो पहली फिल्म चुनी वह थी लैंड अंडर हेवन। यह विचार का विषय था। फिल्म टी एस टी एस में शीशी के साथ उनके कई अंतरंग दृश्य थे। ओह, मुझे सोचने दो, क्या वह हाल ही में फॉक्सी से मिला है? और आपने इसे देखा? आपने कोई अस्पष्ट दृश्य भी देखा? मोटिंग मोजिंग का सारा अनुमान पैसे पर था। हे भगवान, कोई आश्चर्य नहीं कि आप हाल ही में ठीक से काम नहीं कर रहे हैं।
मोजिंग ने मौके पर तेजी से कदम बढ़ाते हुए कहा, किसने सोचा होगा कि हमारे बीच एक गद्दार है? तो फिर वाइस का क्या? क्या तुम्हें इसका पता चला? मोटिंग की आंखों में अंधेरा छा गया। जिस व्यक्ति ने हीरा भेजा था वह सेट छोड़ने के बाद बिना किसी निशान के गायब हो गया। इसके अलावा हीरे की उत्पत्ति का पता नहीं लगाया जा सकता है। संभवतः यह एक विशेष माध्यम से लाया गया तस्करी का सामान है। इतना सुनते ही मोजिंग के मुंह का कोना हिल गया। उन्होंने कुछ अवाक होकर कहा, एक और सिरदर्द है। इस बार इसका लू परिवार से कोई लेना देना नहीं हो सकता है, है ना? वाई एस, क्या हमारे साथ कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके पास ये शुरुआती अक्षर हैं? ऐसा लगता है जैसे वहाँ नहीं है। आह, उसके प्यारे भाई के लिए एक साधारण डेट पाना कितना जटिल था। अन्य लोगों का डेटिंग जीवन किसी रोमांटिक ड्रामा जैसा था, उनका व्यावहारिक रूप से एक रहस्यमय जासूसी उपन्यास था। इसी समय मोटिंग का फोन बजा। ये लोमड़ी की ओर से एक संदेश था। सामग्री को पढ़ने पर खतरनाक प्राणी जो आंखों की गहराई में हाइबरनेट कर रहा था, हिलने की धमकी देने लगा। मो जिंग उत्सुकता से करीब आए। लोमड़ीदार संदेश। उसने क्या कहा? उसका भाई ऐसा क्यों लग रहा था मानो उसके साथ धोखा हुआ हो? मोस्टिंग ने तुरंत उसे कॉल करने से पहले कुछ सेकंड तक उस संदेश को देखा। निवास नंबर छः पर फॉक्सी ने तुरंत फोन उठाया। हेलो मोटिंग, क्या कोई बात है? क्या आपने वह संदेश देखा जो मैंने अभी भेजा था? इसे लिटिलबन को दिखाना याद रखें। मैंने उसे देखा। आप कहाँ हैं? मोटी ने पूछा। फॉक्सी ने रसोई की ओर देखा, जहां जियांग मुए अपने पाक कौशल को दिखाने की कोशिश में व्यस्त था। मैं जियांग मुए के घर पर हूँ। मुझे उसके साथ कुछ चर्चा करनी है, साथ ही वह अभी वापस आया है, इसलिए मैं उसके साथ स्वागत रात्रिभोज कर रही हूँ। अध्याय छियानवे। आपने कहा कि आप दोनों के बीच कुछ भी नहीं था। ठीक है, मैं समझ गया। मैं बाद में आऊंगा, मोटी ने शांति से कहा। हालांकि फोन के दूसरे छोर पर फॉक्सी स्तब्ध थी। आह, तुम आ रहे हो? डॉट डॉट डॉट। क्यों, क्या कोई समस्या है? मोटी ने सवाल का जवाब दिया। उनका स्वर थोड़ा शांत था। एन कोई समस्या नहीं। अभिप्राय का लहजा बहुत ही गंभीर था, वह इसका खंडन नहीं कर सकी। फोन रखने के बाद फॉक्सी को असमंजस में देखकर जियांग मुए ने अपना सिर बाहर निकाला और पूछा, क्या हुआ? क्या हुआ? किसने कहा? तुम्हारे चाचा ने कहा था कि वह बाद में आएंगे। क्या कहा आपने? जियांग मुए के हाथ का चम्मच खड़खड़ाहट के साथ जमीन पर गिर गया। फिर उसने उसकी ओर इशारा किया और दुख से विलाप करते हुए कहा, लोमड़ी, तुमने मुझसे कहा था कि तुम दोनों के बीच कुछ भी नहीं चल रहा है। हम बस साथ में खाना खा रहे थे, आपने उसे अपने पास क्यों बुलाया? शांत हो जाओ, मुझ पर गुस्सा मत करो, ठीक है?
सिरदर्द महसूस करते हुए उसकी ओर आंखें घुमाते हुए बोली, मैंने उसे यहाँ नहीं बुलाया। उन्होंने पूछा कि मैं कहाँ हूँ और मैंने बहुत सामान्य रूप से उत्तर दिया कि मैं आपके साथ स्वागत रात्रिभोज कर रहा हूँ। फिर उसने कहा कि वह आने वाला है। इसकी सबसे अधिक संभावना इसलिए है क्योंकि उसे लगता है कि आपके वरिष्ठ होने के नाते उसे आपका ख्याल रखना चाहिए। तो वह साथ में खाना खाने आ रहा है, ऐसा लगता है। यह उसका तर्क है। जियांग मोए ने फर्श पर एक कटोरा फेंका। क्या तर्क है? क्या आपको लगता है कि मोटिंग एक ऐसा व्यक्ति है जो लोगों के करीब आएगा? तुम्हें लगता है वह मेरे साथ खाना खाएगा? जब मेरी माँ उसे भोजन के लिए आमंत्रित करने की कोशिश करती है तो वह आधे साल बाद आती है। दूरी उसका मध्य नाम है। मोस्टिंग ने अधीरता से उस पर तकिया उछाला, तुम भयानक बच्चे हो। क्या कोई आपके लिए चिंतित नहीं हो सकता? आपको मुझे और मोटिंग को एक साथ क्यों रखना है? हम एक दूसरे के अनुकूल कैसे लगते हैं? जियांग मोए ने खुद से बुदबुदाया, यह एक आदमी का अंतर्ज्ञान है। आप क्या जानते हैं? जिस समय वे झगड़ रहे थे, दरवाजे की घंटी बजी। फॉक्सी ने दरवाजा खोलने के लिए उठने से पहले जियांग मुए को चेतावनी भरी दृष्टि से देखा, ये संकेत देते हुए कि उसे अपने शब्दों में सावधान रहना चाहिए। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, फॉक्सी तुरंत सुखद आश्चर्य से चमक उठी, क्योंकि एक छोटा सा बन उसके पीछे पीछे आ रहा था। उसे देखते ही लिटिल बन अपनी छोटी छोटी बाहें फैलाकर उस पर टूट पड़ा, मानो उसने उसे कई सालों से नहीं देखा हो। लोमड़ी का दिल पिघल गया और उसने झट से उसे उठाया, डार्लिंग, तुम भी आए। मैं अब भी दुखी था कि मैं आज रात डार्लिंग के साथ खाना नहीं खा सका। घर में जियांग मोए ने छोटे बन ले जाने वाली लोमड़ी को देखा, फिर उसकी नज़र मोटिंग पर पड़ी, जो अपनी आंखों में स्नेह के साथ उन्हें देख रहा था। उसे लग रहा था कि वे तीन लोगों का परिवार हैं। उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि लोमड़ी वास्तव में लिटिल बन के साथ इतनी अच्छी तरह घुल मिल जाएगी। लिटिल ट्रेजर एक ऐसा अस्तित्व था जिसके करीब पहुंचना उसके पिता से भी अधिक कठिन था। जहां तक मोटिंग की बात है तो फॉक्सी के प्रति उनका रवैया बहुत अजीब था। भले ही ये लिटिल बन के लिए था, उसके व्यक्तित्व को जानते हुए भी वह संभवतः एक ही छत के नीचे एक अजीब महिला के साथ रहना बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अरे अरे अरे, मेरे बारे में मत भूलो, मैं यहीं हूँ। मो जिंग शराब की दो बोतलें लेकर अंदर आया। ये देखकर कि मो परिवार के सभी तीन सदस्य आए थे, फॉक्सी ने तुरंत जियांग मुए की ओर देखा और कहा, देखो, वे सभी सिर्फ तुम्हारी देखभाल करने के लिए यहाँ आए हैं। अंकल, दूसरे अंकल और यहाँ तक कि लिटिल बन भी आए। जल्दी अंदर आओ। हालांकि वह बहुत खुश नहीं था, जियांग मुए केवल आज्ञाकारी रूप से उन्हें अंदर आमंत्रित कर सका। वह कौन था जिसने उसे युवा पीढ़ी में पैदा होने दिया? अध्याय सत्तानवे, वो वही है जिसने मेरा पीछा किया। उन तीनों के आने के बाद जियांग मुए के पास करने के लिए कुछ नहीं बचा था। मोटिंग ने एक मिशेलिन शेफ को रात का खाना पकाने के लिए आमंत्रित किया था। मोटिंग घर से अच्छी वाइन की दो बोतलें लेकर आया था और लिटिल बन फॉक्स को ले गया था। फिर वे पांचों अजीब माहौल के साथ मेज के चारों ओर बैठ गए।
सौभाग्य से मोजिंग अभी भी आसपास था, इसलिए यह बहुत अजीब नहीं था। उन्होंने खाना खाया और बीच बीच में बेकार की बातें करते रहे। आइए आइए अपने महान सितारे का घर वापस स्वागत करें। दूसरे अंकल तुम्हें टोस्ट देंगे। धन्यवाद, ये सही है, मुझे अभी तक आपसे पूछने का मौका नहीं मिला। आप फॉक्सी से कैसे मिले? मोजिंग ने बिना सोचे समझे पूछा, अपने भाई की ओर से जानकारी निकालने की कोशिश की। ये प्रश्न सुनकर जियांग मुए के हाव भाव कुछ अच्छे नहीं लगे। ऐसा लग रहा था जैसे वह वास्तव में इस विषय पर चर्चा नहीं करना चाहते थे। उन्होंने स्पष्ट उत्तर दिया, हम विदेश में विश्वविद्यालय में मिले थे और हम एक ही बैच में हैं। मो जिंग ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और उसकी ओर तिरछी नज़र से देखा, कुछ छिपे हुए अर्थ के साथ कहा, मुझे लगता है कि यह इतना आसान नहीं है, है ना? मुझे यह मत बताओ कि वह एक पूर्व प्रेमिका है जिसे पाने के बाद तुमने उसका पीछा किया और उसे एक तरफ फेंक दिया। आपकी माँ और आपके प्रशंसकों को छोड़कर आपकी तरफ की महिलाएं आपकी पूर्व गर्लफ्रेंड हैं। जियांग मुये, फॉक्सी ने हंसते हुए कहा और लू जिंगली को थम्स अप दिया। सेकंड यंग मास्टर, आप बहुत स्मार्ट हैं। अरे, ऐसा लगता है कि मैंने सही अनुमान लगाया। मो जिंग की अभिव्यक्ति गर्व से भरी थी। वास्तव में इस दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं था जिसका वह अनुमान नहीं लगा सके। आप आधा ही सही कह रहे हैं, जियांग मुए ने जवाब दिया। उसका चेहरा काला पड़ गया। एह, आधे अधिकार से आपका क्या मतलब है? मो जिंग को समझ नहीं आया। वह मेरी पूर्व प्रेमिका है, लेकिन वह वही थी जिसने मेरा पीछा किया और मुझे छोड़ दिया। जियांग मोए ने बोलते समय सामने बैठी लोमड़ी की ओर एक परित्यक्त पत्नी की अभिव्यक्ति के साथ घूर कर देखा। जब वह फॉक्सी और लिटिल बन को उनके स्टेक काटने में मदद कर रहा था, तो अधिकांश की आंखों में एक अदृश्य चमक चमक उठी। यहाँ तक कि मोजिंग भी चौंक गया। ये पहली बार था जब उसने गलत अनुमान लगाया था। उसने मेज को दोनों हाथों से पटक दिया और अपने उत्साह को रोकने की कोशिश करते हुए बोला, सच में? क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं? इसका कोई मतलब नहीं है। विदेश में चाहे वह कितनी भी चालाक क्यों न हो, वह इस बच्चे की बेतुकी हरकत की बराबरी नहीं कर सकती थी, इसलिए उसने हमेशा सोचा था कि यह जियांग मुए ही था जिसने दोनों के बीच ब्रेकअप की शुरुआत की थी। उसे उम्मीद नहीं थी। जियांग मुए ने गुस्से में उसकी प्लेट पर पसली ठोक दी, अगर तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है तो उससे पूछो। वे अचानक इस विषय पर क्यों आए? लोमड़ी का चेहरा बेबसी से भरा था, वह पूरी तरह से एक दुर्घटना थी। इनमो जिंग में गपशप की तीव्र इच्छा पहले से ही जागृत हो चुकी थी और वह अब सिर्फ अपने भाई के लिए नहीं पूछ रहा था। उसने उत्सुकता से पूछा, फिर क्या हुआ? मुझे जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। जियांग मुए अवाक रह गया। पुरानी पीढ़ी के व्यक्ति के रूप में क्या युवा पीढ़ी की गपशप में इतनी दिलचस्पी रखना आपके लिए वाकई अच्छा है? ये देखकर कि जियांग मुए की अभिव्यक्ति बदसूरत हो गई थी और वह अपने वरिष्ठों के सामने उसे बुरा नहीं दिखाना चाहता था, फॉक्सी ने उत्तर दिया, ये कुछ खास नहीं है।
उस समय स्कूल में बहुत सारी लड़कियां उसे पसंद करती थीं। मैं उनमें से सिर्फ एक था। अंत में हम अलग हो गए क्योंकि मैंने पाया कि वह वैसा नहीं था जैसी मैंने कल्पना की थी और मेरी कल्पना ध्वस्त हो गई। ऐसा लग रहा था जैसे चालाक शब्दों में कुछ भी गलत नहीं था, लेकिन मोजिंग को पता था कि चीजें इतनी सरल नहीं थीं। अन्यथा जियांग मुए की अभिव्यक्ति ऐसी नहीं दिखेगी। तस्क, वह ये देखने जा रहा था कि बाद में उसे थोड़ी शराब पिलाने के बाद क्या वह बच्चे के शरीर से कुछ खींच सकता है। चूंकि लिटिल बन आसपास था, फॉक्सी ने आज रात शराब नहीं पी। खाना खत्म करने के बाद वह मेज के पास बैठी और थोड़ा उब गई। इस प्रकार उसने पूछा, मिस्टर मो, क्या मैं कुछ गेम खेलने के लिए वहां लिटिल बन ला सकती हूँ? मोटिंग ने सिर हिलाया, आगे बढ़ो। हालांकि लोमड़ी के साथ उसने जो लहजा इस्तेमाल किया था वह सामान्य लग रहा था, लेकिन इसे एक गर्मजोशी का एहसास हुआ जो अन्य लोगों के साथ नहीं था। जियांग मुए का चेहरा आक्रोश से भरा था। वह उसकी वीडियो गेम मशीन थी, सेटअप जिसे वह विशेष रूप से वापस लाया था। उसने वास्तव में दूसरे आदमी से अनुमति मांगी थी और दूसरे आदमी के साथ खेलने जा रही थी। वह इसे स्वीकार नहीं करेगा, भले ही वह आदमी सिर्फ पाँच साल का हो। अध्याय अट्ठानवे, केवल आप ही हैं जो मुझे ठीक कर सकते हैं। दो घंटे के बाद मोजिन के बहादुर बलिदान के बावजूद वह नशे में गिरने से पहले उस बच्चे जियांग मुए से कुछ भी नहीं खींच सका। दरअसल जियांग मुए पहले ही अपनी आखिरी सांसें ले रहा था, लेकिन ये जानते हुए कि मो जिंग उससे पूछताछ करना चाहता था, वह अब तक रुका हुआ था। ऐसे चुगलखोर चाचा का होना कठिन था। उसने गुप्त रूप से महसूस किया कि कोई कारण था कि मोजिंग इस घटना को उजागर करने की कोशिश पर इतना अड़ा हुआ था। हालांकि अभी उसका दिमाग खराब था और वह सोच नहीं पा रहा था। मेज पर एकमात्र व्यक्ति जो अभी भी शांत था, मोटिंग कर रहा था। मोटिंग ने बटलर को मोजिंग को घर ले जाने के लिए बुलाया, फिर उठ खड़ा हुआ और लिविंग रूम की ओर चला गया। जो दृश्य उसकी आंखों के सामने आया वह लोमड़ी जैसा था और लिटिल बुन सोफे पर पीठ के बल लेटी हुई थी, गहरी नींद में सो रही थी और उनके सामने टीवी स्क्रीन पर स्टेज क्लियर लिखा हुआ था। मोटिंग ने अपने कदम हल्के किए और आगे बढ़ गया। लड़की अपनी बाहों में एक मुलायम सफेद छोटा बन लिए हुए थी। वह मधुर नींद का दृश्य किसी को भी सारी प्रसिद्धि और प्रतिष्ठा त्याग कर जीवन भर चुपचाप उसके साथ सोने के लिए प्रेरित कर सकता है। भोजन कक्ष में अचंभे में रहते हुए जियांग मुए ने मोटिंग को अपने शरीर को लोमड़ी की ओर झुकते और करीब और करीब आते देखा। उसकी पुतलियां सिकुड़ गईं और वह तुरंत जाग गया। मोटिंग लड़की के सोते हुए चेहरे को चूमने से खुद को रोक नहीं सका। हालांकि वह आखिरी संभव क्षण में रुक गया और लिटिल बन की ओर मुड़ गया और उसे धीरे से आवाज देकर जगाया। छोटे बन ने अपनी नींद भरी आंखें मली। अपने सिर पर बालों का गुच्छा चिपकाए हुए वह सामान्य से भी अधिक सुंदर लग रहा था। मोटिंग ने अपना छोटा सा सिर रगड़ा, क्या तुम अकेले चल सकते हो? छोटे बन ने सिर हिलाया। मोटिंग ने संतुष्टि की अभिव्यक्ति दिखाई, फिर सोती हुई लोमड़ी को अपनी बाहों में उठाने के लिए झुक गया।
उसने छोटे बन से नजरें मिलाई और कहा, चलो चलें। छोटा बन आज्ञाकारी ढंग से अपने पिता के पीछे पीछे चला। उसे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कुछ भी अजीब था। जियांग मुए जियांग मुए ने अपनी पूरी ताकत से अपनी आंखें मली। वह इतना नशे में था कि उसे मतिभ्रम हो रहा था, है ना? ये होना चाहिए। मोटिंग की गतिविधियां इतनी रहस्यमय क्यों थीं? उसने अपने छोटे भाई को उठाने के लिए बटलर को बुलाया और अपने सोते हुए बेटे को जगाया, लेकिन लोमड़ी को बिना जगाए वापस ले जाने के लिए खुद ही उठा लिया। मोटिंग को फॉक्सी ले जाते हुए देखकर जब वे चले गए तो उसके पीछे छोटा बन भी चल रहा था। जियांग मुए चकित रह गया। आखिरकार उसका सिर मेज पर गिर गया और वह अंततः नशे से गिर पड़ा। मो निवास में छोटा बन फॉक्सी के साथ सोना चाहता था। मोटिंग, पुरुषों को महिलाओं से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। छोटे बन ने अपनी पांच उंगलियां दिखाईं, जिससे पता चला कि वह सिर्फ पाँच साल का था। मोटिंग ने सिर हिलाया, बहुत अच्छा। आपको एहसास होता है कि अब आप तीन साल के बच्चे नहीं, बल्कि पाँच साल के वयस्क हैं। अब सोने के लिए अपने कमरे में वापस जाओ। छोटा बन। मोटिंग की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। क्या तुम हमेशा के लिए आंटी फॉक्स डार्लिंग बनना चाहती हो? मैं उसे केवल तीन महीने तक ही अपने पास रख सकता हूँ। अगर मैं तब तक उससे शादी नहीं कर सका तो वह तुम्हें हमेशा के लिए छोड़ देगी। ये सुनकर छोटे बन के हाव भाव बदल गए। वह शिकायत में चिल्लाया और लोमड़ी की ओर देखा, जाने के लिए अनिच्छुक था। अंततः वह हर कदम पर तीन बार पीछे मुड़ते हुए धीरे धीरे बाहर चला गया। मोटिंग ने हल्के से आह भरी। हालांकि लिटिल बन उसका सबसे बड़ा सहयोगी था, लेकिन वह सबसे बड़ी बाधा भी था। यह अच्छा था कि आखिरकार उसने उसे फिलहाल मना ही लिया। मोटिंग ने फॉक्सी को धीरे से बिस्तर पर लिटा दिया और उसके कपड़े बदलने के लिए महिला नौकरानियों में से एक को बुलाने से पहले उसे अपने जूते उतारने में मदद की। अचंभे में रहते हुए फॉक्सी को लगा कि वह किसी तरह नर्म बिस्तर पर लौट आई है। बिस्तर के सामने एक धुंधली सी आकृति भी थी। वह उस परिचित आकृति की ओर बढ़ी, अभी भी थोड़ी धुंधली और नींद में थी। ओह मोटिंग, क्या तुम फिर से नींद में चल रहे हो? स्पर्श से स्तब्ध मोटिंग एक पल के लिए ठिठक गई, इससे पहले कि उसकी बड़ी हथेली ने उसके गर्म छोटे हाथ को ढक दिया। हाँ, फॉक्सी ने भौहें चढ़ाते हुए कहा, यह एक बीमारी है, तुम्हें इसका इलाज करना होगा। मोटिंग ने धीरे से हंसते हुए उसकी हथेली को चूम लिया, केवल तुम ही हो जो मुझे ठीक कर सकती हो। अध्याय निन्यानवे, सुबह सुबह खिड़कियां तोड़ना। आधी रात में गोल्डन एज एंटरटेनमेंट ग्रुप के पीआर विभाग में लियांग फीक्सिंग इस समय सुयेमो के नशे में गाड़ी चलाने के मामले को लेकर काफी दबाव में थी, जहां उसने किसी को टक्कर मार दी थी। तभी उसका निजी फोन अचानक बज उठा। वह अधीरता से अपने फोन को एक तरफ फेंकने के लिए तैयार था, लेकिन डिस्प्ले देखने के बाद उसे पसीना आ गया और वह तुरंत सीधा बैठ गया और जल्दी से फोन उठाया।
हेलो सीओमो, क्षमा करें, हम फिलहाल इस मामले का ध्यान रख रहे हैं। कल रात तक इसका निपटारा हो जाएगा। मामला क्या है? फोन से उस आदमी की ठंडी और दूर की आवाज़ आ रही थी। आह, वो है सुयिमो की नशे में गाड़ी चलाने की घटना। आप उसकी वजह से मुझे नहीं ढूंढ रहे हैं। लियांग फिक्सिंग भ्रमित थी। तो क्या बॉस ने देर रात इस मामले पर पूछताछ करने के लिए फोन नहीं किया था? नहीं। लियांग फिक्सिंग ने तुरंत राहत की सांस ली। अधिक परिश्रम करने के कारण उसका मस्तिष्क खराब हो गया था। ceo ने कभी भी गोल्डन एज के व्यवसाय में हस्तक्षेप नहीं किया। भले ही इस घटना में गोल्डन एज की शीर्ष महिला अभिनेत्री सुयेमो शामिल थी और यह उनके लिए एक बड़ा मामला था, लेकिन मोटिंग की नज़र में यह संभवतः कुछ भी नहीं था। तो फिर इस वक्त बिग बॉस उन्हें क्यों ढूंढ रहे थे? फिक्सिंग और भी अधिक असहज होने लगी। तो फिर तुम मुझे ढूंढ रहे हो? अगले 24 घंटों में जिया क्विंकिंग को मनोरंजन जगत से रिटायर कर लें। मैं तुरंत एक ऑर्डर निर्धारित कर रहा हूँ। जिया क्विंग क्विंग, सीओमो, आपका मतलब किस जिया क्विंग से है? Starlight entertainment. जब आवाज ने बोलना समाप्त किया तो लियांग फीक्सिंग का चेहरा आश्चर्य से भरा था। जिया क्विंकिंग जिसका लुक औसत से ऊपर था, लेकिन स्टारलाइट द्वारा उसे द एंटरटेनमेंट सर्कल की हैशटैग ब्यूटी के रूप में बिल किया गया था। वह सोच रहा था कि बॉस का कौन सा बड़ा शॉट था। लियांग फीक्सिंग का चेहरा हैरानी से भरा था, लेकिन उसने एक और शब्द कहने की हिम्मत नहीं की। उन्होंने सहमति जताते हुए कहा, समझ गया सीओमो, मैं समझता हूँ। जहाँ तक मुझे पता है, जिया क्विंकिंग की उसी कंपनी की एक महिला कलाकार के साथ कैटफाइट चल रही है। उसके प्रतिद्वंद्वी से निपटना आसान नहीं है और उसने पहले ही जिया क्विंकिंग पर बहुत सारी ब्लैकमेल सामग्री एकत्र कर ली है। वह ये भी जानती है कि किसी और से अपना गंदा काम कैसे करवाया जाए। उसने स्कैंडल वीडियो बनाने के लिए सारी सामग्री हमारी कंपनी को सौंप दी। जिया क्विंकिंग ने बहुत से लोगों को नाराज किया है। उसके गिरने के बाद कई लोग उस पर हमला करने का इंतजार कर रहे हैं। मेरा अनुमान है कि वह इतनी आसानी से बच नहीं पाएगी। हालांकि उसे मनोरंजन जगत से बाहर निकालने के लिए हमें एक बड़ी आग की जरूरत है। इसे गुप्त रूप से करो, मोटी ने चेतावनी दी। हाँ, निश्चिंत रहें सीओमो। कॉल रखने के बाद लियांग फीक्सिंग ने तुरंत अपने सभी कार्य उपनिदेशक को सौंप दिए और व्यक्तिगत रूप से इस मामले को संभाला। ये मामला बिल्कुल भी चुनौती वाला नहीं था। उससे इस पर काम करवाना चिकन को मारने के लिए गिलोटिन का उपयोग करने जैसा था। जिया क्विंकिंग के साथ लड़ने वाले कलाकार ने पहले ही 80% काम पूरा कर लिया था, इसलिए उसे केवल अंतिम धक्का देने की जरूरत थी। हालांकि जिया क्विंकिंग सिर्फ दूसरे दर्जे की कलाकार थी। उसने ऐसा क्या किया था कि बिग बॉस को व्यक्तिगत रूप से फांसी का आदेश देना पड़ा?
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लियांग फीक्सिंग ने कैसे अनुमान लगाया, वह शायद यह अनुमान नहीं लगा सका कि उसका असली उद्देश्य जिया क्विंकिंग को मनोरंजन क्षेत्र से रोकना नहीं था, बल्कि एक छोटी अभिनेत्री का समर्थन करना था, जिसका नाम शायद वह भी नहीं जानता था, फॉक्सी। अगली सुबह जब फॉक्सी उठी तो वह थोड़ी स्तब्ध थी। वह मो आवास में क्यों पड़ी थी? उसने स्पष्ट रूप से लगातार दो घंटे तक लिटिल बन के साथ गेम खेला था, फिर बाद में थकान के कारण वह जियांग मुए के लिविंग रूम में सोफे पर सो गई थी। स्तब्धता में बिस्तर के पीछे की खिड़की से एक धमाके की आवाज़ आई। फॉक्सी डर गई और यह जांचने के लिए जल्दी से ऊपर चढ़ गई कि क्या हो रहा है। जब उसने खिड़की खोली तो उसे नीचे बालों का एक सुनहरा सिर दिखाई दिया। फॉक्सी का सिर पसीने की बूंदों से भरा हुआ था। जियांग मुए, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जियांग मुए, जो हमेशा अपनी छवि के बारे में सबसे अधिक परवाह करता था, वास्तव में अभी भी पिछली रात से वही कपड़े पहने हुए था। इस समय तक उनका पहनावा झुर्रीदार हो चुका था और उनके बाल अस्त व्यस्त थे। उसने अधीरता से कहा, फॉक्सी, अभी नीचे आओ, मुझे आपको कुछ बताना है, जल्दी से। फॉक्सी ने आह भरी, उसे सिरदर्द महसूस हुआ। वह जानती थी कि इस लड़के को ये जानकर कुछ भी अच्छा नहीं होगा कि वह कहाँ रहती है। जैसा कि अपेक्षित था, वह सुबह सुबह उसकी खिड़की पर पत्थर फेंकने आया था। अध्याय सौ, बड़ी बहन सितारों की ओर लक्ष्य कर रही है। बस सीधे नीचे कूदो, जल्दी से, और ऐसा अभिनय करना बंद करो जैसे कि तुम कोई गुणी महिला हो। जियांग मोए ने उससे ऐसे आग्रह किया जैसे उसकी पैंट में आग लग गई हो। निःशब्द फॉक्सी के मुंह का कोना हिल गया, इससे पहले कि वह खिड़की की सिल पकड़ती और खुद को बाहर फेंक देती। जियांग मुए ने तुरंत उसे अपने ऊपर खींच लिया। कुछ बार उसे चारों ओर घुमाने के बाद और ये देखने के बाद कि उस पर रात की गतिविधियों का कोई निशान नहीं था, उसने उसे जलती हुई दृष्टि से देखा, क्या कल रात कुछ हुआ था? चारों ओर घुमाए जाने के कारण लोमड़ी लगभग बेहोश हो गई। उसने अप्रसन्नता से कहा, जियांग मुए, इतनी सुबह हो गई है, तुम बिस्तर पर रहने के बजाय यहाँ बाहर क्यों आ रहे हो? मैं तो चैन से सो रहा था, मुझे क्या हो सकता था? उसके माथे पर नसें उभर रही थीं और उसने कहा, लोमड़ी क्या तुम सुअर हो? मुझे मत बताओ कि तुम नहीं जानते कि तुम कल रात यहाँ कैसे आए। मैं सचमुच नहीं जानता। फॉक्सी की मासूम अभिव्यक्ति थी। जियांग मुए ने खुद को शांत करने से पहले एक गहरी सांस ली। अपने दांत पीसते हुए उसने कहा, तुम बहुत मूर्ख हो, मुझे आश्चर्य है कि तुम्हें कोई कैसे नहीं ले गया और पहले ही बेच दिया। यह मोटिंग ही थी जो तुम्हें कल रात वापस ले गई। ये सुनकर फॉक्सी थोड़ा डर गई, इससे पहले कि उसने आपत्ति जताई, तो क्या हुआ? तब यह मेरा प्रिय छोटा सा बन ही रहा होगा जो मुझे जगाना बर्दाश्त नहीं कर सका और उसने अपने पिता से मुझे वापस ले जाने के लिए कहा। चूंकि यह मामला तब था जब वे बार में थे, जहां लिटिल बन मोटिंग के अलावा किसी और को उसे छूने नहीं देता था, उसने इस बारे में ज़्यादा नहीं सोचा। जियांग मोए हताशा से लगभग थक चुके थे। लोमड़ी, क्या तुम थोड़ा और सतर्क हो सकती हो? मोटिंग के स्पष्ट रूप से आपके प्रति कुछ इरादे हैं, ठीक है।
फॉक्सी ने जियांग मुए के कंधों पर अपनी बाहें रखने से पहले एक लंबी आह भरी। उसने अत्यंत ईमानदारी से कहा, भाई, ये बड़ी बहन सितारों की ओर लक्ष्य कर रही है, मैं किसी भी यादृच्छिक प्रेम के लिए नहीं रुकूंगी। भले ही तुम घुटने टेक कर मुझे अपनी चाची बनने के लिए विनती करो, मैं तुम्हें मौका नहीं दूंगा, ठीक है? कृपया अपना भ्रम बंद करें, स्नान करें और सोने के लिए घर वापस जाएं। जब उसने ये सुना तो जियांग मुए का मूड जटिल हो गया, जबकि उसने राहत की सांस ली। साथ ही उसने विरोधाभासी भाव से उसकी ओर देखा, मुझे मत बताओ कि तुम वास्तव में अपने पूरे जीवन भर शादी करने का इरादा नहीं रखते हो। यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिले जिसे आप पसंद करते हैं तो क्या होगा? लोमड़ी, सोचने का ये तरीका खतरनाक है और तुम्हें इस तरह के विचार नहीं रखने चाहिए, तुम्हें पता है। मैं आपको बता दूं, हालांकि आपका करियर महत्वपूर्ण है, एक महिला के लिए शादी होनी चाहिए। एच। फॉक्सी अब और विरोध करने में असमर्थ हो गई थी और उसने लात मारकर कहा, जियांग मुए, क्या तुम्हारा काम अभी तक पूरा हो गया? क्या तुम मुझसे झगड़ा करने की कोशिश कर रहे हो? मैं देख रहा हूँ कि जब से मैंने तुम्हें पीटा है बहुत समय हो गया है और तुम पिटाई के लिए बेचैन हो रहे हो। तुमने कल ही मुझे पीटा, तो फिर मैंने स्पष्ट रूप से पिछली बार तुम्हें पर्याप्त नहीं हराया था। ये बड़ी बहन आज तुम्हें पीट पीट कर समर्पण करने वाली है। देखते हैं क्या तुम अब भी बकवास करने की हिम्मत करते हो। जियांग मुए डर कर भाग गया और अचानक उसके पीछे देखा और चिल्लाया, अंकल। फॉक्सी ने भयावह व्यंग्य किया, अंकल। भले ही तुम अंकल चिल्लाओगे, कोई तुम्हारी मदद के लिए नहीं आएगा। जैसे ही फॉक्सी के पंजे हमला करने वाले थे, जियांग मुए जोर से चिल्लाया, नहीं, यह मेरे चाचा हैं। फॉक्सी की पीठ अकड़ गई और उसने यंत्रवत अपना सिर घुमा लिया। मोटी वहां कसरत की पोशाक में खड़ा था, उसकी त्वचा से पसीना बह रहा था। देखने से लग रहा था कि उसने अभी अभी सुबह की सैर पूरी की है। चूंकि वह अपने भतीजे को पीटते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई थी, इसलिए फॉक्सी ने कुछ कहने के बारे में सोचने की कोशिश की। उसने तुरंत जियांग मुए की ओर इशारा किया और कहा, मिस्टर मो, यह आदमी आपके घर की खिड़कियां तोड़ने के लिए सुबह सुबह आया था। मैंने उसे खोज लिया था और मैं तुम्हारे लिए उसे पीटने की तैयारी कर रही थी। जियांग मुए ने उसकी ओर देखा, बेशर्म, क्या आप ये दावा करने का साहस करते हैं कि आपने उन्हें नहीं तोड़ा? फॉक्सी ने सख्ती और ईमानदारी से कहा। मोटी ने लड़की के बालों से घास का एक कतरा हटाने के लिए हाथ बढ़ाया, उसके सिर को अपनी बड़ी हथेली से सहलाया जैसे कि यह करना एक स्वाभाविक बात हो। मूर्ख मत बनो, जाओ और नहा लो, नाश्ते का समय हो गया है। हाँ सर, मैं अब जा रही हूँ। खुद से खुश होकर फॉक्सी ने जाने से पहले जियांग मुए की ओर मुंह किया। जियांग मुए को इस बात से नफरत थी कि वह उसे पकड़ नहीं सका और उस पर बेतहाशा चिल्ला नहीं सका। ऐसा एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि तीन बार हुआ। मोटिंग पहले से ही इतना स्पष्ट अभिनय कर रहा है, क्या आपकी पागल कुत्ते जैसी आंखें इसे नहीं देख सकती?